So, Hello Guys, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो मॉबाइल का गेम है Call of Duty, इसे हम अपने PCA लेप्टॉप सिस्टम में कैसे डाउनलोड एन इंस्टॉल करें तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एकदम इजी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप भी अपने PCA लेप्टॉप सिस्टम में Call of Duty जैसे गेम को डाउनलोड एन इंस्टॉल कर सकते हैं इस गेम को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने सिस्टम में इंटरनेट कनेक्ट करके और अपना ब्राउजर ओपन कर लेना है मैं हैं पर यूज करने वाला हूँ गूगल क्रोम सो ब्राउजर में आने के बाद हमें एक emulator सर्च कर लेना है जिसका नाम है blue stick इसी के मदद से हम अपने system में as color beauty को download and install करने वाले हैं सो अपने ब्राउजर के सर्च बार पर क्लिक करके यहां पर लिख देना है blue sticks download इसके बाद इंटर दबा के सर्च कर देना है तो आपके सामने कुछ इस तरह की website सो होंगी यहां सबसे उपर ही हमें blue stick को official website देखने को मिल जाता है तो simply आप लोगों को इस website पर क्लिक करना है और इसे open कर लेना है तो इसका interface कुछ इस परकार आपको देखने को मिलेगा अगर आपके system में RAM और processor कम है तो आपको यहां पर blue stick 10 डाउनलोड नहीं करना है आपको यहां पर blue stick 5 डाउनलोड करना है और अगर इस website में स्क्रोल करके नीची आओगे तो नीची आपको इसके और भी वर्चन देखने को मिल जाएंगे जो 64 bit और 32 bit दोनों में available हैं तो हम लोग यहां पर यूज करने वाले हैं blue stick 5 स्क्रोल करके रिए उपर जाएंगे और जहां पर blue stick 5 या 10 लिखा है जो भी डाउनलोड करना है उस पर क्लिक कर देना है तो आपके सिस्टम में वह software डाउनलोड हो जाएगा डाउनलोडिंग कम्पलीट होने के बाद इस पेज को यहां से कट या मिनिमाईज करके अपने दिस PC को ओपन कर लेना है और यहां पर डाउनलोड फोल्डर देखने को मिलेगा सिंप्ली स्पिक क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है जैसे इसे ओपन करोगे तो आपको यहां ब्लू स्टेक 5 देखने को मिल जाएगा तो अब इसे install करने के लिए इसे select करना है mouse का right button क्लिक करना है तो आपको यहाँ पर run as administrator देखने को मिलेगा simply इस पर click करना है और थोड़ी देर wait करना है तो आपको यह install now का button देखने को मिल जाएगा simply install now पर click करना है और जब तक कि आपके system में install होगा तब तक आपको wait कर लेना है ध्यान रहे कि आपको इस time अपने system को internet से connect करके रखना है तो install होने के बाद कभी-कभी यह automatic भी open हो जाता है तो आपको यह ध्यान रगना है कि जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो मेरे system में blue stick 10 and blue stick 5 दोनों install हो चुका है automatic तो अगर आपके साथ भी ऐसा होता है और blue stick 10 open होता है तो आपको उसे close करके यहाँ पर blue stick 5 को open करना है तो blue stick 5 open होने के बाद इसका interface कुछ इस प्रकार देखने को मिलेगा तो अब आपको यहाँ पर system apps देखने को मिल रहा होगा जैसे आप system app उपन करोगे तो आपको यहाँ पर play store देखने को मिलेगा और यहाँ sign in पर click करके अपना email id type करना है फिर next पर click करना है तो आपके सामने यह password इंटर करने के लिए बोलेगा तो आपको अपने gmail id का password टाइप करके फिर से next पर click कर देना है और यहाँ पर आपको अपना gmail id play store में login कर लेना है और यहाँ पर अपने game का नाम type कर देते हैं call of duty और इसके बाद हमें enterprise करना है तो आप लोग यहाँ देख सकते हो कि हमारा game यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो इसे अपने pc में install करने के लिए simply install पर click करना है और आपके pc में यह game install होने लगेगा तो guys अभी फिलाल मेरे पास 2GB data नहीं है इसलिए मैं इस game को यही पर cancel कर देता हूँ अगर आपके पास इतना data है तो आप इस method का use करके अपने system में इस game को download कर सकते हो so guys यह था हमरा आज का वीडियो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा मिलते हम next वीडियो में